जब से 370 हटा है तभी से दिन में 5 बार ट्वीट करके और अगर कहीं सभा है तो सभा में बोलते हुए पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान भारत को लल कारते हैं और कहते हैं कि कश्मीरियों पर की अत्याचार और बहे खुन का बदला पाकिस्तान एक-एक करके लेगा वही जब कप्तान ही बेलगाम हो जाये तो प्लेयर का क्या प्लेयर भी यही कर रहे हैं जैसे कि पाकिस पाक सेना के अध्यक्ष जनरल बाजवा ने तो बकाईदा ये बात एलान कर दी कि भारत के खिलाब पाकिस्तान की आर्मी खून के आखरी कत्रे तक लड़ेगी। लेकिन अचानक पाकिस्तान में भूचा ला गया और पाक प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि हम युद्ध नहीं चाहते हैं। इस बात का खुलासा पाकिस्तान के डौन अकबार ने किया है। कराची में बोलते हुए इमरान खान ने कहा है कि दुनिया भारत को समझाए नहीं तो भारत के युद्ध नुमादी दिमाग और खतरनाक हत्यारों की खरीद बता रही है कि भारत दक्षे डेशा में शान्ती नहीं चाहता। और दुनिया भारत पर दबाव बनाए कि हत्यारों की होड़ ना करें जिससे पडोसी देशों को खत्रा महसूस ना हो। वही पाक प्रधान मंतरी इमरान खान ने ये भी कहा कि भारत पाकिस्तान एक हमसाया मुल्क है और दोनों को साथ आकर काम करना चाहिए जिससे दोनों विकास के रास्ते पर आगे बढ़े हम दोनों को चाहिए कि गरीबी, क्लाइमिट चेंज और भुकमरी से लड़ना चाहि ठीक उसी तरह इमरान खान ने भी पहले तो चिकनी चुपडी बात की फिर अपने रंग में आ गए और कश्मीर को लेकर दुनिया को गलत जानकारे दी दुनिया को कश्मीर को लेकर भढकाव बयान दी और कहा कि दुनिया भारत को समझे कश्मीर में मुसलमानों पर इसे लेकर भारत सरकार और मोदी पर निशाना साधा और कहा कि भारत कश्मीरियों को मार रहा है। जो भी हो पाक कहता कुछ है, करता कुछ है और उसका सिर्फ एक ही काम होता है। वो है भारत को अस्थर करने के लिए आतंकी तयार करना और भारत में भीजना। झाल